प्रिय मित्रों, हमारे सनातन धर्म के महाकाव्य और पुराणों में ऐसी कई कथाएं प्रचलित हैं जिसमें कई पुरुष और राजा मात्र स्त्री के छल करने के कारण महान महर्षि और प्रसिद्ध तपस्वी बने हैं। इन्हीं में से एक कथा राजा भर्तृहरि की है, जो सनातन धर्म की प्रमुख कथाओं में से एक है, जहां राजा भर्तृहरि अपनी पत्नी पिंगला के कारण मोह माया के संसार को छोड़कर भगवान की भक्ति में लीन हो जाते हैं। संन्यास धारण करके के बाद जनमानस में वे बाबा भर्तृहरि के नाम से प्रसिद्ध हो गए थे। प्राचीन पुराणों की महागाथा इस प्रकार है कि चक्रवर्ती सम्राट महाराजा भर्तृहरि जी जब युवावस्था में आ गए तो उनके शरीर में भोग और वासना उत्पन्न होने लगी थी। महाराजा भर्तृहरि जी उज्जैन के बुद्धिशाली और महान सम्राट विक्रमादित्य के बड़े भाई थे। दुनिया में वे सबसे धनवान राजा थे। उनके पास कल्पना से अधिक धन संपत्ति मौजूद थी। जब उनके मन में स्त्री प्रेम उत्पन्न हुआ तो सर्वशक्तिशाली राजा भर्तृहरि जी ने अपने मंत्रियों को ही आदेश दिया कि दुनिया की सबसे सुंदर कन्या को अपनी पत्नी वरण करने के लिए लाया जाए। इसके कुछ समय पश्चात पिंगला नाम की एक विश्व सुंदरी को भर्तृहरि जी की पत्नी बनाया गया। पिंगला अपरा सुंदर थी, मानो कोई अप्सरा स्वर्ग छोड़कर पृथ्वी पर आ गई हो। कुछ समय तक वैवाहिक जीवन में रहकर भर्तृहरि जी ने आखिरकार यह सोचा कि भोगों में क्या सुख है, इसका पता लगाना पड़ेगा। इसके लिए मुझे एकांत में रहना पड़ेगा। इसलिए उन्होंने विक्रमादित्य जी से कहा कि जब तक हम पूरी तरह भोगों का अनुभव नहीं कर लेते तब तक आप राज्य का शासन कीजिए। महल में किसी भी तरह की समस्या या राजदरबार की बात मेरे तक ना लेकर आए। मुझे स्वतंत्र और एकांत में छोड़ दें। लेकिन राजा भर्तृहरि जी को क्या पता था कि ज्यादा भोगों को भोगने से कामाग्नि और बढ़ जाती है। एक दिन रानी पिंगला महल के पीछे की खिड़की से झांक रही थी। महल के पीछे राज्य की अश्वशाला थी। घोड़ों की सेवा और रक्षा करने वाला अश्वपाल अपने सेवकों के साथ घोड़ों की देखरेख कर रहा था। वो बहुत ही हष्ट-पुष्ट और जवान था। रानी पिंगला उसे देखकर आसक्त हो गई, जिसके बाद रानी उस अश्वपाल से रोजाना मिलने लगी। उन दोनों के बीच नाजायज रिश्ते बनने लगे। रानी उसके साथ संभोग की आसक्त हो गई। एक दिन गुप्तचरों ने रानी और अश्वपाल को साथ में देख लिया, जिसके बाद यह समाचार गुप्तचरों में जाकर राजा विक्रमादित्य को दिया। जब यह बात राजा विक्रमादित्य को पता चली तो राजा विक्रमादित्य बहुत दुखी हो गए। विक्रमादित्य अब इस सोच में पड़ गए थे कि अब उन्हें क्या करना चाहिए। अगर वे कुछ कहते तो उन पर आरोप लगाए जा सकते थे। अगर मैं कुछ नहीं करते तो राजा के साथ विश्वासघात होता और राजा उनके बड़े भाई थे। एक दिन राजा विक्रमादित्य ने अपने बड़े भाई भर्तृहरि जी से एकांत में मिलने की प्रार्थना की। यह पिंगला समझ गई थी कि विक्रमादित्य को उनके गलत आचरण के बारे में सब कुछ जानकारी मिल गई है।
राजा विक्रमादित्य के महाराजा भर्तृहरि से मिलने से पहले रानी पिंगला ने राजा भर्तृहरि को यह कहा कि मुझे पता है कि वे यहाँ क्यों आए हैं। राजा विक्रमादित्य ने आते ही अपने बड़े भाई से कहा कि महाराजा, मेरी बात पर विश्वास किया जाए। रानी पिंगला का चरित्र ठीक नहीं है, उनका अश्वपाल के साथ गलत संबंध है, ऐसा मुझे गुप्तचरों से मालूम हुआ है। महाराजा आवेश में रानी पिंगला के महल में गए। गुस्से में आते हुए महाराज को देखकर रानी पिंगला को अंदेशा हो गया कि राजा विक्रमादित्य ने उसके राज्य खोल दिए हैं। तभी रानी पिंगला ने महाराज से कह दिया कि मैं यह जानती हूं कि आप यहां पर इतने आवेश में क्यों आए हैं। आपके छोटे भाई ने आपसे यही कहा होगा कि मेरा चरित्र ठीक नहीं है। विक्रमादित्य ने यह भी कहा होगा कि मेरा अश्वपाल के साथ नाजायज संबंध है। तभी महाराज ने पूछा कि आपको यह कैसे पता? तब महारानी ने यह कहा कि आपके छोटे भाई चरित्रहीन हैं। तब महाराज ने इसका सबूत मांगा। तब महारानी ने एक परिवार को बहुत सारा धन देकर राजी कर लिया। वे राज्यसभा में आकर यह कहे कि राजा विक्रमादित्य की उनकी बहू पर गलत दृष्टि रखते हैं। परिवार में महारानी के डर में राज्यसभा में आकर यह कह दिया। महाराजा भर्तृहरि की पिंगला में आसक्ति थी और उन्हें अब विक्रमादित्य के खिलाफ प्रमाण भी मिल गया था। इसलिए महारानी पिंगला के कहने पर राजा भर्तृहरि ने विक्रमादित्य को राज्य से निष्कासित कर दिया और जंगल में भेज दिया। लेकिन जो व्यक्ति धर्मयुक्त होता है, भगवान उसकी सदैव रक्षा करते हैं। राजा विक्रमादित्य की रक्षा भी भगवान के द्वारा होनी थी। इस राज्य में एक ब्राह्मण धन की प्राप्ति के लिए भगवान इंद्र की तपस्या कर रहा था। देवराज इंद्र भी ब्राह्मण की तपस्या से प्रसन्न होकर उस ब्राह्मण के सामने प्रकट हो जाते हैं। देवराज इंद्र ने उस ब्राह्मण को अमर फल, यानी जिस फल को खाने के बाद व्यक्ति अमर हो जाता है, वो दिया और अंतर्ध्यान हो गए। उस ब्राह्मण ने अमर फल की प्राप्ति के बाद यह सोचा कि वो पहले से ही निर्धन है और भूख मर रहा है। अमर होकर वह क्या कर लेगा? उसे तो धन की आवश्यकता है। उस ब्राह्मण को यह विचार आया कि अगर मैं यह अमर फल राजा भर्तृहरि को दे देता हूं तो हमारे धर्मात्मा राजा अमर रहेंगे और ऐसे धर्मात्मा राजा को पाकर जनता भी सुखी रहेगी। दरबार में जाकर ब्राह्मण ने अमर फल महाराजा राजा भर्तृहरि को दे दिया। महाराजा ने अमर फल को स्वीकार कर लिया और ब्राह्मण को अपार धन और संपत्ति प्रदान करी। इसके बाद एकांत में महाराजा भर्तृहरि ने यह सोचा कि मेरा मन तो रानी पिंगला में आसक्त है, मैं अमर होकर क्या करूंगा? अगर रानी अमर हो गई तो वो मेरी मृत्यु तक मेरे साथ रहेगी। उन्होंने ये सोचकर ये फल रानी पिंगला को दे दिया। इसके बाद पिंगला ने पवित्र होकर ये फल खाने का वादा करके फल को स्वीकार कर लिया। लेकिन पिंगला ने यह सोचा कि अगर अश्वपाल ये फल खा ले तो आजीवन उनका मिलन होता रहेगा। ये सोचकर पिंगला ने ये फल अश्वपाल को दे दिया। लेकिन अश्वपाल भी राज दरबार में नाचने वाली एक वैश्या पर आसक्त था।
अश्वपाल ने भी ये सोचकर वैश्या को अमर फल दे दिया कि अगर वो ये फल ग्रहण कर ले तो वो आजीवन उसके साथ संबंध में रहेगा। इसी प्रकार वैश्या ने अमर फल लेकर ये सोचा कि मैं तो राज दरबार में नृत्य करती हूं, अगर ये फल महाराज खा ले तो वे अमर हो जाएंगे। ये उसके और उसके जैसी कन्याओं के लिए अच्छा होगा। ऐसा सोचकर उस वैश्या ने ये अमर फल महाराजा भर्तृहरि को देने की सोची और राजा से मिलने की विनती की। राजा ने भी उसे दरबार में बुलाया। वैश्या ने राजा के सामने प्रस्तुत होकर अमर फल राजा को प्रदान किया। राजा अमर फल को देखकर चौंक गए। महाराजा भर्तृहरि ने उस वैश्या से कहा कि तुम्हें किसी भी प्रकार का दंड नहीं दिया जाएगा, अगर तुम ये बता देती हो कि तुम्हें ये अमर फल किस प्रकार प्राप्त हुआ है। तब वैश्या ने महाराज को यह बताया कि उसे ये अमर फल अश्वपाल ने दिया है। तब महाराजा ने वैश्या को जाने के लिए कहा और अश्वपाल को राज दरबार में पेश किया। महाराज ने अश्वपाल से यह कहा कि मैं अगर चाहूं तो तुम्हारे सैकड़ों टुकड़े करवा सकता हूं। अगर तुम यह मुझे बता दो कि तुम्हें अमर फल किसने दिया है तो मैं तुम्हारी जान बख्श दूंगा। ऐसा सुनते ही अश्वपाल डर गया और उसने यह कहा कि यह फल मुझे महारानी पिंगला ने दिया है। यह सुनकर महाराज आश्चर्यचकित हो गए और यह सोचने लगे कि महारानी पिंगला मुझसे संतुष्ट नहीं है और अश्वपाल से आसक्त है। अश्वपाल महारानी पिंगला से संतुष्ट नहीं है और वैश्या से आसक्त है। धिक्कार है इन दुनिया के भोगों को, कोई भी किसी से संतुष्ट नहीं है। ऐसा कहकर महाराजा भर्तृहरि ने यह सोच लिया कि वे वन में जाकर संन्यास ग्रहण कर लेंगे। उन्होंने गुप्तचरों को भेजकर विक्रमादित्य को वापस महल बुला लिया। अगले दिन महाराजा भर्तृहरि ने संपूर्ण प्रजा के सामने ये घोषणा कर दी थी, आज पूरी प्रजा ब्राह्मण की तपस्या का फल अपनी आंखों से देखेंगे। मेरी रानी पिंगला का सिर काट दिया जाएगा, उसके बावजूद भी अमर फल के कारण वो जीवित हो जाएगी। ज्यों ही महाराज अपनी तलवार से पिंगला के सिर पर बार वार करने लगे, पिंगला जोर से चिल्लाने लगी, मैंने अमर फल नहीं खाया है, मैं मर जाऊंगी। मैंने अमर फल अश्वपाल को दे दिया है, मैं उससे आसक्त हूं। इसके बाद महाराज ने कुछ नहीं बोला और अपना राज मुकुट खोलकर सिंहासन पर रख दिया और विक्रमादित्य को राज्य का महाराज घोषित करके संन्यास लेने की घोषणा कर दी और विक्रमादित्य से कहा कि धिक्कार है इस भोगों के संसार को। महारानी पिंगला मुझसे संतुष्ट हो नहीं पाई और अश्वपाल में आसक्त हो गई और अश्वपाल वेश्या में आसक्त हो गया। धिक्कार है इस झूठ से भरे संसार को। इसके बाद महाराज भर्तृहरि ने संन्यास लेकर वन में तपस्या करने के लिए चले गए। कई वर्षों की कठोर तपस्या के पश्चात उन्हें भगवान शंकर का साक्षात्कार प्राप्त हुआ और उन्होंने भगवान शंकर से यह मांगा कि उन्हें कभी भी सम्मान से भिक्षा नहीं मिले, क्योंकि सम्मान ही संसार के राग को पुष्ट करता है।